अब हम कुछ और transformation formulas देखेंगे और फिर्स्ट जो हम transformation formulas के जो series देख रहे हैं ये transformation क्या करती है जब product of the two trigonometric function means sin and cos में अगर दिया जाए तो ये क्या करता है sum के अंदर sum या difference के अंदर change कर देता है तो दो अगर sign का and cos का इनके आपस के अंदर product दिये हूँ cos का, cos में sign का, sign में sign का, cos के अंदर तो product जो है change करके sum में और difference में कर दीता है कैसे c तो formula जाए 2 cos a into b हमेशा धान यहाँ पे रखेगा आगे 2 होना चाहिए तो यहाँ पर जो product है cos a into cos b तो product है तो ये change होके क्या आगया cos a plus b plus cos a minus b के अंदर यानि ये product sum के अंदर change हो गया तो ये transformation formula है another one is sin a into sin b sin a into sin b अगर cos के जगा sin 2 आगे यहाँ पर होना चाहिए तब ये formula क्या हो जाता है minus बाहर रहेगा bracket में cos a plus b minus cos a minus ये formula हो जाता है and then अगर sin का cos के साथ product दिया हो 2 आगे होना चाहिए then this comes out to be sin a plus b plus sin a minus और उसके बार लावा अगर cos का sin में product दिया वा हो तो यहाँ पर क्या होगा sin a plus b minus sin a minus student यहाँ पर हमेशा दियान देखेगा जब आप इस तरह से product sin का cos के sign में जो product दिये हैं या cos का cos में sin का sign में जो product यहाँ पर दिये दिये हैं ये product में हमेशा क्या होना चाहिए 2 आगे की तरफ होना चाहिए अगर 2 नहीं है तो आप यहाँ पर 2 से multiply, divide करेंगे इन पर based में आपको एक example भी बता जीता हूँ C, example is convert the product into sum or difference of the sines and cosines sines and cosines के sum और यहाँ difference के इंदर change करना है यह product हो तो C, first वाले को तो इस simple student यहाँ पर change करने के लिए first में हमें यहाँ पर क्या दिया है 2 sin 3 theta into sin theta यानि यहाँ पर simply आप कौन सा formula लगाएंगे यहाँ पर formula आएगा 2 sin A into sin B और 2 sin A into sin B का formula क्या होता है 2 sin A into sin B का formula हो जाता है minus cos A plus B minus cos A minus B यह formula होता है आपका 2 sin A into sin B का अब इसी formula के according यह 2 sin 3 theta into sin theta कितने के बराबर हो जाएगा minus यहाँ A की जगा क्या है 3 theta B की जगा क्या है theta तो यह हो जाएगा minus आके then cos 3 theta plus theta minus cos 3 theta minus theta this bracket close and this comes out to be minus cos 4 theta minus cos 2 theta 3 theta minus theta is 2 theta तो यह आप देख रहे हैं कि 2 sum के अंदर आ गया cos के minus के अगर multiply आप अंदर कर देंगे cos 2 theta minus cos 4 theta तो जो product का वो sum of the cosine के अंदर आ गया since student यहाँ पर हमें evaluate कराने को नहीं कहा गया है सिर्फ convert करने को तो आपको value निकानने की जरूवत नहीं है otherwise sign 75 degree, cos 15 degree की value आप बिलकुल निकाल से since यहाँ पर क्या करेंगे अब हमने यह की देखा था formula's में formula को मैं आपको दिखा दू कि sign के cos में multiply जब होती है this, यह formula है पर apply होगा लेकिन 2 होना चाहिए, 2 तो वहाँ पर है नहीं तो अब आप 2 किस तरह से लाएंगे c, 2 करने के लिए जब 2 नहीं होता, तो उसके लिए student आप क्या करते है 1 by 2 से multiply कराया, तो 1 by 2 से multiply कराया, तो उसको हटाने के लिए 2 से multiply भी कराना होगा तो यह क्या आजाएगा, साइन 75 डिग्री इंटू कॉस 7, 15 डिग्री अब इसके अंदर आप कि इसका formula है रगाएंगे 2 साइन A इंटू कॉस B का formula, और यह formula क्या आता है, 2 साइन A कॉस B तो 2 साइन A कॉस B का जो formula होता है होता है, साइन A प्लस B प्लस साइन A माइनस B यह आपके दूस सम के अंदर आजाएं तो according to this formula I can write 1 by 2 and then bracket में साइन A की जगा है 75 डिग्री B की जगा 15 डिग्री तो 75 प्लस 15 डिग्री प्लस साइन 75 माइनस 15 यह आपका आगया अब फर्दर इसे आप क्या लिखेंगे 1 by 2 75 प्लस 15 अगर आप तो यहाँ पर कहना है तो this will be साइन 90 डिग्री साइन 90 डिग्री प्लस 75 माइनस 15 कितना होता है 60 डिग्री तो साइन 60 डिग्री अब आपको वैल्यू भी पता है तो साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है 1 साइन 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है रूट 3 वाई 2 फर्दर अब अगर आप यह जो सॉल करेंगे तो यह कितना आजाएगा 2 प्लस रूट 3 पॉन में 2 इंटू 2 4 तो यह कंप्लीट वैल्यू भी आगे और आपनी ट्रांस्फॉर्म भी कर दिया है यहाँ पर समप साइन्स के इंतर